Hello learners, welcome to my channel Enlighten Knowledge. आज हम स्टडी करने जा रहे हैं break even point analysis and profit forecasting में methods of the break even analysis. Previous video में हमने डिस्कस किया था कि Break even point होता क्या है, उसको निकालते कैसे हैं। अब ये क्या है कि अलग-अलग methods हैं उसको मेज़र करने के लिए, उसको निकालने के लिए। मोस्टली आपकी मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके तीन मेन methods होंगे Break even point को निकालने के लिए। इस वीडियो में तीनों methods को डिस्कस किया जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले बता देती हूँ, आप मेरा Telegram channel ज्वाइन कर सकते हैं, वेबसाइट पे भी विजिट कर सकते हैं, दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ पर आपको इन पीडीएफ, पीडीएफ फाइल मिल जाएगी इन वीडियोस की। साथ ही में Facebook पेज को भी लाइक कर दीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा। बात कर लेते हैं अब जो तीन मेथड हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं Break even analysis में। सो, सबसे पहला मेथड है आपका Graphic method, सेकेंड वन है Equation method एंड थर्ड है आपका contribution margin method. बात करते हैं फर्स्ट मेथड की, that is the graphic method. अब Graphic method क्या होता है कि Graphic methods में ये सारा कुछ बताया जाता है कि Break even analysis को, Break even point को निकालते कैसे हैं ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन के द्वारा। तो Break even chart क्या होता है इसमें कि is that graph which shows the extent of profit और loss to the firm at different levels of the sales of production. मतलब हमें ये दिखाएगा कि कितना प्रॉफिट होता है, कितना लॉस हो रहा है एक फर्म को, अलग-अलग लेवल्स, कितनी उसने सेल की, मतलब कितनी प्रोडक्शन की, कितना उसको रेवेन्यू जनरेट हुआ, कितनी उसकी कॉस्ट लगी, तो सारा कुछ इसमें क्या है ग्राफिकली वे में डिस्कस किया जाएगा। तो पहले हम लोग चार्ट को डिस्कस कर लेते हैं, मतलब एक टेबल को डिस्कस कर लेते हैं जिससे हम लोग आगे इसका graph बनाएंगे। जैसे कि ये चार्ट बना हुआ है, चार्ट हमने किस अजम्पशन पे लिया है कि जो आपका प्राइस चल रहा है कमोडिटी का वो है आपका रुपीज़ थ्री पर यूनिट और वेरिएबल कॉस्ट दी हुई है टू पर यूनिट। तो ये सारा कुछ आपका कॉस्ट चैप्टर में डिस्कस किया हुआ है कि आपका रेवेन्यू क्या होता है, कॉस्ट क्या होती है, ठीक है। तो वहाँ पे आप लोग इस चैप्टर के बारे में देख सकते हैं। अच्छा, प्राइस मानकर चलो हर कमोडिटी का प्राइस आपको थ्री पर यूनिट दे रखा है, वेरिएबल कॉस्ट आपको टू पर यूनिट दे रखा है, ये थाउजेंड रुपीज़ में है। तो जैसे कि हम देख सकते हैं कि output ज़ीरो प्रोड्यूस हुई है, तभी भी आपकी Fixed cost तो लगेगी ही लगेगी, क्योंकि जैसे कोई लैंड ली हुई है, प्रोडक्शन करो उस पर ना करो, रेंट तो उसका पे करना ही पड़ेगा। तो टोटल Fixed cost आपको पड़ेगी ही पड़ेगी, भले आपकी output ज़ीरो ही है, ठीक है। तो output ज़ीरो है तो तभी भी टोटल Fixed cost आपको क्या पड़ रही है, फोर्टी। अब टोटल वेरिएबल कॉस्ट कैसे निकालना है, टोटल वेरिएबल कॉस्ट को निकालने का मेथड वही है कि output को किससे मल्टीप्लाई करवाना है, आपके, अ, वेरिएबल कॉस्ट के साथ।
ठीक है, वेरिएबल कॉस्ट के साथ आपने अपनी output को, ये सारी output को क्या करवाना है, मल्टीप्लाई। तो हम लोग इसको लिख सकते हैं output मतलब क्यू इंटू आपकी जो वेरिएबल कॉस्ट आपको दे रखी है रुपीज़ टू दे रखी है, तो वैसे ही ये है आपका ज़ीरो output, रुपीज़ टू आपकी वेरिएबल कॉस्ट है तो ये तो ज़ीरो ही आ जाएगी। फिर दस की output प्रोड्यूस हुई, रुपीज़ वही रहेगा, वेरिएबल कॉस्ट आपको टू, तो टेन इंटू टू ट्वेंटी, फिर यहाँ पे ट्वेंटी है, ट्वेंटी इंटू टू फोर्टी। तो ऐसे हमने इन सभी चीज़ों को निकाल के रखा हुआ है। तो अब देखते हैं टोटल कॉस्ट कैसे निकालते हैं। हमने निकालना तो यही है ना, मेन पॉइंट क्या है, टोटल कॉस्ट और टोटल रेवेन्यू को निकालना। टोटल कॉस्ट किसके इक्वल होती है, total fixed cost plus total variable cost. ये देखो टोटल fixed cost बच्चे सिंपल है, ये तो फिक्स्ड ही रहने वाली है, ये उतनी ही रहेगी। इस दोनों को क्या कर दो, प्लस कर दो, ठीक है। Total fixed cost plus total variable cost आपको क्या मिल जाएगा, टोटल कॉस्ट। जैसे forty plus zero forty, forty plus twenty sixty, forty plus forty eighty, तो ये ऐसे ऐसे ये सारी चीज़ें आप लोग निकाल सकते हो। अब बात है टोटल रेवेन्यू को निकालने की। रेवेन्यू के लिए हमें प्राइस का पता होना चाहिए और प्राइस दे रखा है that is three rupees, और output को अगर हम लोग किससे मल्टीप्लाई करवा दें, प्राइस से, पी इंटू क्यू करवा दें, तो हम हमारे पास क्या आ जाता है, टोटल रेवेन्यू। तो ज़ीरो इंटू थ्री, थ्री क्या है, प्राइस है, ज़ीरो इंटू थ्री ये तो ज़ीरो ही आ गया, टेन इंटू थ्री निकालेंगे, ट्वेंटी इंटू थ्री निकालेंगे, तो ये हमने मतलब थ्री थ्री के साथ output को क्या कर दिया है, मल्टीप्लाई। देखना क्या है, Break even point, और Break even point निकलता कहाँ पे है, जहाँ टोटल कॉस्ट किसके इक्वल आ जाए, आपकी टोटल रेवेन्यू के इक्वल आ जाए। तो ये देखो फोर्टी output पे टोटल fixed cost फोर्टी पड़ रही है, टोटल वेरिएबल कॉस्ट एटी पड़ रही है, टोटल कॉस्ट आपकी रजे वन ट्वेंटी निकली और टोटल रेवेन्यू भी क्या हो गया, वन ट्वेंटी हो गया। तो मतलब यहाँ पे इस कंडीशन में total cost is equal to the total revenue. तो ये हमारा Break even output कौन सा हुआ, फोर्टी। Break even point हमारा ये वाला हो गया, ठीक है, जहाँ पर ये दोनों क्या हो गए, इक्वल हो गए हैं। तो सारा का सारा चार्ट आपको समझ में आ गया होगा। अब बस इसी सारे के सारे चार्ट को हमने ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन में शो करना है। तो टेबल में हमने देखा कि when firm produces forty thousand units, तो तब टोटल कॉस्ट थी वन ट्वेंटी, टोटल रेवेन्यू भी क्या थी वन ट्वेंटी थाउजेंड। और इस पे हम देख सकते हैं इस लेवल ऑफ output output पे ना ही फर्म को बच्चे कोई लॉस हो रहा है, ना कि उसको ना ही उसको कोई सुपर नॉर्मल प्रॉफिट मिल रहा है। और जो Quantity निकल कर आई है वहाँ पे उसको हम लोग नाम क्या देंगे, break even output. The point related to this output, जहाँ पे total cost and total revenue आपके इक्वल हो जाते हैं, वहाँ पे फर्म को कोई भी सुपर नॉर्मल प्रॉफिट नहीं मिल रहा, कोई भी लॉस नहीं हो रहा, उस पॉइंट को हम लोग नाम क्या देते हैं, Break even point. तो फर्म मतलब आपके क्या है, इक्विलिब्रियम पॉइंट पे यहाँ पे पहुँच चुकी है, जहाँ पे फर्म को कोई नुकसान नहीं है, कोई ज़्यादा प्रॉफिट नहीं हो रहा है, ठीक है। तो इसको हम लोग ग्राफिकल वे में रिप्रेजेंट कर देते हैं।
सारा का सारा बस टेबल को ही यहाँ पे बनाना है। तो नीचे हमने एक्स एक्सिस पे लेना है output को, वाई एक्सिस पे लेना है कॉस्ट और रेवेन्यू को, क्योंकि कॉस्ट और रेवेन्यू दोनों की दोनों की ज़रूरत है आपको इस कर्व को बनाने के लिए। और यहाँ पे आपने लेना है output को। ये आपका पॉइंट ऑफ ओरिजिन आ गया। अब हमने क्या देखा था कि आपका ये सारा सिस्टम ऐसे चार्ट से आप लोग कंपेयर करके देख सकते हो, ठीक है। सिक्सटी मतलब ऐसे ऐसे चीज़ें हमारी बढ़ रही थी, एट्टी, फिर आपने देखा था कि वन ट्वेंटी पे आपका Break even point आ गया था, उसके बाद भी जो आउटपुट्स आपकी आएंगी। तो जी टोटल Fixed cost आपने देखा था कि हम लोग फोर्टी लेके चले हैं, तो मतलब ये तो हमेशा क्या है, output कुछ मर्जी हो, ये आपकी क्या रहेगी, फोर्टी ही रहेगी। तो ये हमारी Fixed cost आ गई। टोटल रेवेन्यू आप लोग देख सकते हो ज़ीरो से स्टार्ट हुआ था, ज़ीरो इंटू थ्री जैसे निकाला था ना हमने, ten into three, twenty into three, मतलब थर्टी थर्टी का गैप पड़ता जा रहा था। तो ये आपकी जो कर्व है ये ओरिजिन से स्टार्ट होगी और बिल्कुल क्या बनेगी, ऐसे बनेगी, ठीक है। तो ये आपकी क्या निकल गई, टोटल रेवेन्यू कर्व। आप स्पेसिफिकली भी बना सकते हो और ऐसे भी सिंपली बना सकते हो, ठीक है। बस आपने शो करवाना है कि वन ट्वेंटी पे हमें क्या मिलेगा, Break even point मिलेगा। तो यहाँ पे मैं पहले से ही एक कट लगा देती हूँ ताकि आपको पता लग जाए। आगे राजे टोटल कॉस्ट बनानी है। टोटल कॉस्ट कैसे निकाला था, टोटल Fixed cost को टोटल वेरिएबल कॉस्ट से प्लस करवा के, और ये ओरिजिन से स्टार्ट नहीं हुआ था, क्यों? क्योंकि टोटल Fixed cost आपकी फोर्टी थी, वेरिएबल कॉस्ट ज़ीरो थी, तब भी फोर्टी प्लस ज़ीरो क्या होगा, फोर्टी। मतलब ये कहाँ से स्टार्ट हो रही थी, फोर्टी से स्टार्ट हो रही थी, और बराबर कहाँ पे हो रही थी ये, वन ट्वेंटी पे। तो ये आपकी क्या निकल गई, टोटल कॉस्ट। अब हम लोग देख सकते हैं कि बच्चे जो ये वाला एरिया है, ये वाला जो नीचे वाला ये वाला पार्ट है, यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल रहा है कि हमारा जो टोटल रेवेन्यू है वो टोटल कॉस्ट से क्या है, कम है, क्योंकि टोटल कॉस्ट ये वाली कर्व है, ठीक है, ऊपर वाली ये रही, और टोटल रेवेन्यू क्या है, नीचे वाली। और ये पार्ट कौन सा है जहाँ पे हमारा टोटल रेवेन्यू क्या हो गया, ज़्यादा हो गया टोटल कॉस्ट से। और ये पॉइंट को हम लोग क्या कहते हैं, जहाँ पे इक्वल हो गया, जहाँ पे टोटल रेवेन्यू इक्वल हो गया टोटल कॉस्ट से, उसको हम लोग कहते हैं Break even point, ठीक है। तो ऐसे हम लोगों ने Break even point को निकालना होता है। एक तो पहले चार्ट बना के, Break even chart बनाकर उसके बाद क्या बनाना है, उसका graph बनाना है। और यहाँ पे बच्चे क्या होता है, लॉस हो रहा है क्योंकि रेवेन्यू कम है, कॉस्ट ज़्यादा पड़ रही है, यहाँ पे क्या होता है आपका प्रॉफिट होता है। क्लियर हो गया ये सारा डाटा। अब नेक्स्ट हम लोग अगले मेथड को बात करते हैं, that is called equation method. अब Equation एक निकल के आएगी जहाँ पे हम लोग Break even output या Quantity को निकाल सकते हैं। इसको निकालने का तरीका देख लेते हैं, वही सेम चलेगा, ठीक है। Quantity निकालनी है बस यहाँ पे। सबसे पहली चीज़ टोटल रेवेन्यू कैसे निकाला जाता है, प्राइस इनटू Quantity, हमने देखा है उसमें चार्ट में भी, तो हम इसको लिख सकते हैं P इंटू क्यू, मतलब पी क्यू लिख सकते हैं। P यहाँ पे प्राइस है, Q आपका क्या है, Quantity.
और टोटल कॉस्ट को निकालने का फॉर्मूला क्या होता है? Fixed cost plus variable cost. Clear हो गया? ऐसे ही निकालते हैं टोटल कॉस्ट को। अब हमने यहाँ पे वेरिएबल कॉस्ट को थोड़ा सा चेंज करना है। जब हम निकालते हैं एवरेज वेरिएबल कॉस्ट, उसका फॉर्मूला क्या होता है? वेरिएबल कॉस्ट को डिवाइड कर दो Quantity से, ठीक है। यहाँ पे वेरिएबल कॉस्ट आपकी क्या निकल के आएगी? Q into average variable cost, ये निकल के आ गई। That means ये वाली चीज़ को हमने यहाँ पे क्या करवाना है? पुट करवाना है। तो टोटल कॉस्ट क्या बन गई आपकी? That is equal to fixed cost plus Q into average variable cost, ठीक है। ये हमारा ये सारा चीज़ निकल के आ गई। अब Break even point में हम लोग क्या देखते हैं कि टोटल रेवेन्यू आपका किसके इक्वल होना चाहिए? टोटल कॉस्ट के। तो that means P Q आपका किसके इक्वल आ गया? Fixed cost plus Q into average variable cost. उसके बाद क्या करना है, ये सारा Quantity वाला साइड एक तरफ ले आनी है, P Q into Q average variable cost, और यहाँ पे आपका रह जाएगा Fixed cost. उसके बाद आपने क्या करना है, इनमें से क्यू को कॉमन ले लेना है। क्यू आपका कॉमन आ गया, निकल के पीछे क्या रह गया, price minus average variable cost into fixed cost. बस यहाँ से क्यू की वैल्यू ही निकालनी है। क्यू आपका क्या निकल के आ जाएगा, fixed cost upon P minus average variable cost. बस ये है आपका ग्राफिकल मेथड। सारा का सारा जो सिस्टम है वो यहाँ से शुरू हो रहा है। वेरिएबल कॉस्ट को बस आपने ये लिखना है, जिससे हम लोग आगे क्या निकालेंगे, Quantity. ऐसा लिखा ही क्यों है, क्योंकि हमने Quantity निकालना है। ये सारी चीज़ें लेके चलेंगे तो Quantity निकाल नहीं पाएंगे। तो Break even Quantity का फॉर्मूला क्या निकल के आया, ये वाला। Fixed cost को डिवाइड कर दिया जाता है प्राइस और price minus average variable cost. अगर कोई भी इसमें आपको एग्जाम्पल आती है तो आप लोग ये वाला मेथड यूज़ करके सारा कुछ निकाल सकते हो। जैसे Fixed cost दे रखा है, किसी चीज़ का प्राइस दे रखा होगा, वेरिएबल कॉस्ट दे रखी होगी, ठीक है, तो उसके अकॉर्डिंग हम लोग पुट करवा के वैल्यूज़ को इस मेथड से निकाल सकते हैं। नेक्स्ट जो लास्ट मेथड है वो डिस्कस करते हैं, contribution margin method. Contribution margin method भी आपका वैसे ही चलता है, ज़्यादातर सेम ही है जो हमने ग्राफिकल मेथड को पढ़ा है। अनदर मेथड क्या है Break even point को निकालने का, that is contribution margin method. अब contribution margin क्या होता है, excess of the total revenue over total variable cost. मतलब टोटल रेवेन्यू कितना ज़्यादा है आपका टोटल वेरिएबल कॉस्ट से, ये निकाला जाता है आपका contribution margin method में। दस जो कंसेप्ट है contribution margin वाला, जिस तरीके से ये कंसर्न किया जाता है, तो शॉर्ट पीरियड में हम लोग क्या देखते हैं, with variable cost and revenue, ठीक है, इन सभी को शॉर्ट पीरियड में निकाला जाता है वेरिएबल कॉस्ट और रेवेन्यू से। एग्जाम्पल दे रखी है, if the total sale proceeds of five units, मानकर चलो हमने पाँच यूनिट्स क्या किए, सेल किए, और अब price of a commodity is rupees hundred, मतलब उस चीज़ के हमने हंड्रेड रुपीज़ अर्न किए। एंड यहाँ पे आपका टोटल वेरिएबल कॉस्ट कितना है, सिक्सटी है। तो वही हमने बताया कि इन दोनों में क्या निकालना है, मार्जिन निकालना है, मतलब मार्जिन कितना आया है, तो टोटल contribution margin आपका क्या निकल के आएगा, दैट इज़ फोर्टी। क्यों? क्योंकि हंड्रेड में से आपने क्या माइनस करवा देना है, टोटल वेरिएबल कॉस्ट को, तो हंड्रेड में से सिक्सटी गए, वो आपका आ जाएगा फोर्टी। तो ये आपका क्या है, टोटल contribution margin, मतलब मार्जिन क्या निकल के आया है उस चीज़ को बेचने पे। इट विल कंसिस्ट ऑफ, अब इसमें क्या है, कंसिस्ट होगा आपका total fixed cost, total net profit, सारा कुछ कंसिस्ट होके आएगा। अदर वर्ड्स में हम लोग कह सकते हैं कि टोटल contribution margin किसके इक्वल होता है, total fixed cost and total net profit. इन दोनों को प्लस कर दिया जाए तो आपका टोटल contribution margin निकल के आ जाएगा। So thus contribution margin of a firm refers to the difference between, ये आपको याद ही करना पड़ेगा कि कैसे निकालते हैं, difference between total revenue, total cost, total variable cost, या फिर हम लोग इसको निकालते कैसे हैं कि टोटल आपका contribution margin किसके इक्वल होता है, टोटल वेरिएबल कॉस्ट के ही इक्वल माना जाता है। Its difference is equal to the total fixed cost and total net profit. ये देखो टोटल contribution margin को निकालना जो पीछे हमने पढ़ा ही था यहाँ पे कि टोटल net profit को अगर मैं प्लस कर दूं टोटल fixed cost के साथ, तभी भी हम लोग इसका contribution margin को निकाल सकते हैं। तो मेन पॉइंट्स यहाँ पे ध्यान रखने वाला क्या है, एक तो ये वाला फॉर्मूला है कि total contribution margin that is equal to the total variable cost, और ये का आपका ये वाला फॉर्मूला है that total net profit plus total fixed cost के साथ भी हम लोग contribution margin को निकाल सकते हैं। तो अगर बच्चे टोटल net profit यहाँ पे क्या हो जाए, जीरो हो जाए, तो दैट मीन्स टोटल आपका contribution margin किसके इक्वल आ जाएगा, टोटल fixed cost के इक्वल ही आ जाएगा ना, अगर टोटल net profit जीरो ले लोगे तो। ये अलग अलग methods हैं उस चीज़ को निकालने के। अब नेक्स्ट डिस्कस करते हैं, इन्होंने बता रखा है कि टोटल net profit अगर हम लोग ज़ीरो लेते हैं तो टोटल आपका contribution margin किसके इक्वल आ जाएगा, और टोटल fixed cost के इक्वल ही आ जाएगा। And it will be a situation of the break even point. तो ये सिचुएशन कौन सी होगी, Break even point की सिचुएशन होगी, जहाँ पे ये दोनों क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। तो thus break even point refer क्या करता है, that situation in which total contribution margin is equal to the total fixed cost, या फिर हम लोग कह सकते हैं इसको average contribution margin is equal to the average fixed cost. ठीक है, दोनों में ही यहाँ पे एवरेज है, वहाँ पे टोटल है। तो average contribution margin is equal to the total contribution margin divided by the total output. And average fixed cost कैसे निकालते हैं, fixed cost upon the output. ये कंट्रीब्यूशन निकालना है तो ऊपर क्या लोगे, टोटल contribution margin लोगे। एवरेज fixed cost निकालना है तो ऊपर क्या लोगे, fixed cost, नीचे तो वही सेम है, टोटल output ही लिखोगे। अब इसको भी ग्राफिकल वे में रिप्रेजेंट किया गया है।
अब नीचे आपने क्या लेना है, output को, ऊपर आपने वही लेना है कॉस्ट, रेवेन्यू और जो भी प्रॉफिट चल रहा होगा उस टाइम पीरियड पे। कर्व्स आपकी बिल्कुल सेम वैसे ही बनेगी जैसे हमने प्रीवियस में बनाई थी। तो क्या करना है, ओरिजिन से आपका क्या जाएगा, टोटल रेवेन्यू, ठीक है, ये यहाँ से ही जाएगी। उसके बाद क्या करना है, टोटल कॉस्ट। टोटल कॉस्ट हमारी जैसे वहाँ पे 40 से स्टार्ट थी ना, वैसे यही भी, ये भी कहाँ से स्टार्ट होगी, ऊपर से ही स्टार्ट होगी। और आ-, एक आपने लाइन कौन सी बनानी है, टोटल वेरिएबल कॉस्ट की, और टोटल वेरिएबल कॉस्ट आपका ज़ीरो से ही स्टार्ट था, ठीक है। तो ये चीज़ ऐसे बनेगी, ये आपकी बनी है टोटल वेरिएबल कॉस्ट। ये क्लियर हो गया। अब इस पॉइंट पर अजय टोटल रेवेन्यू टोटल कॉस्ट को कट करवा रहा है, तो ये आपका क्या बनेगा, Break even point. मतलब ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन वैसे ही है। ये कौन सी जोन है, ये लॉस वाली जोन है, ये आपकी प्रॉफिट वाली जोन है, क्योंकि प्रॉफिट कैसा है, total revenue greater than total cost. Loss क्या है, that is total revenue is less than the total cost. तो ये सारा चीज़ ध्यान में रखनी है। एक आपको ये भी देखना है कि इन मार्जिन्स को कहा क्या जाता है। जैसे ये क्या है, ये वाला एरिया है आपका वेरिएबल कॉस्ट वाला, ये वाला एरिया क्या है, Fixed cost वाला, ठीक है ना, क्योंकि टोटल कॉस्ट किससे मिला के बना है, fixed cost plus variable cost. Variable cost वाला यहाँ तक एरिया है, Fixed cost आपका ऊपर वाला एरिया हो जाएगा, और प्रॉफिट ये आपका का-, क्या कौन सा एरिया है, ये प्रॉफिट वाला एरिया है, बस ऊपर वाला जो प्रॉफिट निकल के आया। प्रॉफिट कैसे निकल के आया है, रेवेन्यू में से कॉस्ट को माइनस करवा के, तो हम लोग प्रॉफिट जोन को यहीं पर ही लेने वाले हैं। तो यहाँ पे ध्यान रखना है कि total contribution margin is equal to the total revenue में से अगर हम लोग माइनस करवा दें किसको, टोटल वेरिएबल कॉस्ट को, या फिर हम लोग लिख सकते हैं total net profit plus the total fixed cost. ये दो तरीके हैं इसको ढूंढने के, या फिर टोटल रेवेन्यू में से ये देखो ये पूरा टोटल रेवेन्यू है, इनमें से आप लोग क्या करो, टोटल वेरिएबल कॉस्ट को माइनस करवा दो तो आपका contribution margin आ जाएगा, या फिर टोटल net profit प्लस कर दो टोटल Fixed cost के साथ, तभी आपका contribution margin निकल के आ जाएगा। तो यहाँ तक आपको आई थिंक क्लियर हो गया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो, कोई डाउट हो, आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, like share and comment and press the bell icon, ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thank you.